Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel Tarot with Shivi triple eight. Dear, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं। चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक this video. Guys, एक जनरल कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग है, आपसे जितना रेजोनेट करे उतना रखिए। एंड ये reading married, unmarried, male, female सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए भी। स्टार्ट करते हैं हम आपकी रीडिंग को, देखते हैं आपके पार्टनर इस वक्त आपको लेकर क्या सोच रहे हैं, क्या उनकी करंट एनर्जीज है, हरिहर आपको क्या गाइड करना चाहते हैं। चलिए हम देखने की कोशिश करते हैं। पर्सनल रीडिंग जो कोई भी लेना चाहते हैं वो मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। क्या चल रहा है आपके पार्टनर की लाइफ के अंदर और क्या एनर्जी है। अच्छा, जब भी आप अपने पार्टनर की एनर्जी सुनते हैं, करंट एनर्जी सुनते हैं, अगर कोई ऐसी बात है जो आपको सुनने में आती है आपके पर्सन के अंदर, लेकिन आपको फील होती है कि वो आपके अंदर भी है और आपका लेसन भी हो सकता है, तो ज़रूर उसे अपने ऊपर भी अप्लाई करें। ओके, वाओ, ये तो कोई अस्त्र शस्त्र वाली एनर्जी आ रही है यहाँ पे। ओके, ऐसा है कि यहाँ पर ऐसी एनर्जी निकल कर आ रही है जैसे आपके पर्सन फाइटिंग के मूड में है बहुत ज़्यादा, लोगों से झगड़ा, बहुत झगड़ा, जैसे हर बार ना इस पर्सन को अपने आप को प्रूव करना पड़ रहा है, सही साबित करना पड़ रहा है। लोग इससे प्रूफ मांग रहे हैं कि अच्छा तुमने ये किया तो क्यों किया, ये किया तो क्यों किया, ठीक है। तो जैसे इस पर्सन को ना प्रूफ देना पड़ रहा है। यस, ये एनर्जी आ रही है पहली। कई बार ये पर्सन जो है वो आईने के सामने जाकर ही पूछ रहे हैं कि क्या मैं इतनी बुरी हूँ, क्या मैं इतना बुरा हूँ, ठीक है, कि लोगों को मुझे साबित करना पड़ रहा है। यहाँ पर टी लेटर है, यहाँ पर टॉप सीक्रेट की एनर्जी भी आ रही है, जैसे मुझे वो टी से एक टॉप सीक्रेट वर्ड यहाँ पर मिल रहा है, जैसे आपके पार्टनर का कुछ सीक्रेट, लाइक ऐसा होता है ना कि आपके बारे में किसी को कुछ पता चल गया ना, अब लोग आपसे क्वेश्चन कर रहे हैं कि बताओ इसके बारे में, सच बताओ। मतलब जैसे मान लीजिए आप, आप और आपके पार्टनर का जो कनेक्शन है बहुत ज़्यादा सीक्रेट है, ठीक है, और आपके पार्टनर का जो कनेक्शन है वो पता चल गया आपके साथ है, तो अब लोग आपके पार्टनर से क्वेश्चन कर रहे हैं कि बताओ अपना सीक्रेट बताओ, बताओ ये कनेक्शन तुम्हारी लाइफ में था कि नहीं, बताओ ये बताओ वो। मुझे कुछ इस तरह की एनर्जी आ रही है, पता नहीं है किसके साथ रेजोनेट करेगी, पर ये यहाँ पर ऐसा ही मैसेज दे रही है जैसे आपके पार्टनर को ना सीक्रेट उनका बाहर आया आपसे रिलेटेड, ठीक है, आपसे रिलेटेड भी हो सकता है, आपके किसी और से रिलेटेड भी हो सकता है, लेकिन उस चीज़ को लेकर जैसे इस पर्सन को आंसर करना पड़ रहा है, जवाब देना पड़ रहा है, तो लोगों से झगड़े हो जा रहे हैं इस पर्सन के, क्योंकि आपका पर्सन पास्ट के आंसर्स क्यों दे। मतलब यहाँ पर ऐसी एनर्जी है कि आपका पार्टनर पास्ट, पास्ट के बारे में क्यों बताए। जैसे फॉर एग्जांपल कि आप किसी व्यक्ति के साथ आज हैं कनेक्शन में और आपके बारे में आपका जो पास्ट होता है या आपके पार्टनर का कोई पास्ट है उसके बारे में आपको मालूम पड़ गया, तो अब आप पास्ट का क्वेश्चन उठा रहे हो कि अच्छा क्या तुम्हारा उसके साथ कनेक्शन था, या फिर कोई आपका पार्टनर आपसे पूछ रहा है क्या तुम्हारा उसके साथ कनेक्शन, इस तरह की बात यहाँ पर नज़र आ रही है। और उसको लेकर ना जैसे इस पर्सन से बहुत सवाल किए जा रहे हैं और ये जवाब देने में इंटरेस्टेड नहीं है, क्योंकि इन्हें लगता है कि पास्ट उखाड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसा यहाँ पर मैसेज आ रहा है। इस पर्सन की सिचुएशन और एनर्जी ये भी है कि अब मैं सारी चीज़ों को कैसे हैंडल करूं, ठीक है। यहाँ पर कुछ ऐसा भी मैसेज निकल कर आ रहा है जैसे आ, कहते हैं ना कि आपको क्या बोलते हैं कि यहाँ पर आ, सच को आप छुपा नहीं सकते, कुछ उस तरीके की एनर्जी यहाँ पर आ रही है, ठीक है। यहाँ पर मुझे दिल भी दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर आपके पर्सन को ऐसा भी पूछा जा रहा है कि आपके दिल में कौन है, आपके आप आपके दिल में कौन है, आप किससे प्यार करते हैं, आप किसको चाहते हैं। जैसे कोई इस पर्सन से सवाल करने की कोशिश कर रहा है, जैसे इनके पास्ट के बारे में किसी को पता चल गया तो कोई इनके दिल के ऊपर क्वेश्चन कर रहा है, इनसे इनको जवाब देना पड़ रहा है कि आप अपने दिल का हाल बताएं, आपके दिल में कौन है, आप किसको इतना ज़्यादा चाहते हैं, ठीक है, आप किसके बारे में दिन रात सोचते रहते हैं। जैसे इस तरीके से सवाल इस पर्सन को पूछे जा रहे हैं। एक्चुअली क्या है ना, पहले के टाइम में जो मैरिजेस होती थी या पहले के टाइम में जो कनेक्शंस होते थे उसमें ये था कि एक इंसान दूसरे इंसान के साथ जुड़ गया तो बस जुड़ गया, अब चाहे जैसे चलेगी गाड़ी, ठीक है, हंसते खेलते रोते गाते सोते जागते जैसे चलेगी बस चल जाएगी। आज के टाइम में ऐसा नहीं होता। आज के टाइम में चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो चाहे जैसे भी हो, आपको आंसर्स करने पड़ते हैं। आपका कुछ भी पता चलता है तो आपको दोनों तरफ आंसर करने पड़ते हैं। कोई किसी की सहता नहीं है आज के टाइम में, बहुत जल्दी ज़्यादा नहीं सहता है। तो वो मेरे को एनर्जी नज़र आ रही है यहाँ पे।
यहाँ पर देखो दस नंबर बन गया। यहाँ पर कुछ कंप्लीट होना चाहता है, ठीक है, कोई कंप्लीट होना चाहता है, कुछ चीज़ें कंप्लीट होना चाहती हैं। यहाँ पे कंप्लीशन का नंबर है टेन, ठीक है। ऐसे भी समझिए, जैसे मान लीजिए आपका इस पर्सन के साथ कनेक्शन था, फिर बीच में कोई थर्ड पार्टी आ गई और थर्ड पार्टी को ये नहीं मालूम था कि आपका इसके साथ कनेक्शन है, इस पर्सन के साथ पहले से ही कनेक्शन है आ, या पास्ट में कनेक्शन रहा है और कोई व्यक्ति आ गया, ठीक है। अब उस व्यक्ति को तो नहीं मालूम, वो तो डेफिनेटली जो नया व्यक्ति है वो बिल्कुल वैसे ही आ, रहेगा जैसे एक न्यू इंसान रहता है, लेकिन सडनली उसे पता चल जाए कि आपके पर्सन का आपके साथ पास्ट में कनेक्शन था, ठीक है, और उसको इनसिक्योरिटी बढ़ जाए, उसको दिमाग ख़राब होने लगे, ठीक है, या फिर उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लगे, तो वो आंसर्स पूछेगा, मतलब वो क्वेश्चंस पूछेगा, आंसर्स मांगेगा कि आपके दिल में कौन है, आपके कनेक्शन किसके साथ था, आप उसे कितना चाहते थे, ब्ला ब्ला ब्ला। वो एनर्जी मेरे को यहाँ पर नज़र आ रही है, ठीक है ना। यहाँ पर एक चीज़ और है, इस पर्सन का अगर सिर झुकता है तो आपके सामने, वरना किसी के सामने झुकता नहीं है। अगर ये अगर ये थोड़ा बहुत भी झुक जाते हैं, मान जाते हैं, या किसी की बात को ये पर्सन मान लेते हैं थोड़ा बहुत भी अपने ऊपर, तो वो आप आपके सामने पर्सन झुक जाते हैं। बाकी पर्सन किसी के सामने इतनी आसानी से झुकते भी नहीं है, तो कोई इनको कंट्रोल भी नहीं कर सकता। जैसे मैंने शुरुआत में ही क्या दिया था कि झगड़ा करता है ये पर्सन बहुत ज़बरदस्त, ठीक है। इस पर्सन को कहीं ना कहीं दिवाली आ, दिवाली को लेकर भी टेंशन है। जैसे इस पर्सन को ऐसा फील हो रहा है कि सब दिवाली मनाते हैं, सब खुशियाँ मनाते हैं, एक मैं हूँ जो मेरी लाइफ में ये सब हो रहा है। I don't know, मतलब एनर्जी बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं हो पा रही है इस पर्सन की। यहाँ पर जेड लेटर आ रहे हैं। इस पर्सन को ना किस चीज़ से प्रॉब्लम हो रही है आपको मालूम? इस चीज़ को, इस चीज़ से इस पर्सन को प्रॉब्लम हो रही है कि ऑलरेडी आप इस पर्सन की लाइफ में नहीं हो, तो ये तो सबसे बड़ा दुख है ही। इसके अलावा जो चीज़ें इस पर्सन की लाइफ में हैं, वो भी इस पर्सन को टॉर्चर कर रही हैं या फिर इस पर्सन से सवाल जवाब कर रही हैं। तो इस पर्सन का दिमाग ख़राब हो रहा है कि एक खुशी तो मेरी थी जो मेरे हाथ लगी नहीं, जो तो मेरे हाथ से जा चुकी है। चलो एक खुशी जा चुकी है, कोई दिक्कत नहीं है, इंसान है वो अपने आप को संभाल लेता है, लेकिन जो है वो भी टॉर्चर करे तो क्या इंसान का वो बने। तो वो एनर्जी जैसे मुझे इस पर्सन की एनर्जी में फील हो रही है कि आ, किसी का भी टॉर्चर ये पर्सन ले नहीं पा रहे हैं। आपके स्तर से जो पर्सन है ना वो बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल इंसान है, ठीक है, जिसकी जिम्मेदारी लेता है उसको बखूबी उठाता भी है और निभाता भी है। ये इस चीज़ से इस पर्सन को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है कि मैंने हर चीज़, हर रिस्पॉन्सिबिलिटी को बखूबी उठाया, हर चीज़ को बहुत अच्छे से लिया, सब कुछ बहुत अच्छे से करने की कोशिश की, उसके बाद भी मुझे मुझसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, मुझसे प्रूफ मांगे जा रहे हैं, मुझसे मुझे सच्चाई साबित करने के लिए कहा जा रहा है। सो ये चीज़ इस पर्सन को बहुत ज़्यादा हेडेक लग रही है, यानी तकलीफ दे रही है। अगेन टेन टेन हुआ जब मैंने बोला, ये शायद इसीलिए भी हो रहा है, शायद कुछ चैप्टर्स कंप्लीट होने हैं, क्लोज होने हैं। ये पर्सन आज आपके सामने आकर सॉरी बोलना चाहते हैं, ठीक है, सॉरी। कुछ लोगों के पार्टनर ने ऐसे ही सॉरी लिख देंगे, फिर कोई एक्सप्लेनेशन नहीं देंगे। यहाँ पर ऐसा सॉरी नहीं है कि आपका पर्सन कुछ एक्सप्लेन करे या आपसे वापस आने को कहे या फिर आपसे कोई एनर्जी मांगे, कुछ नहीं। ऐसा हो सकता है सडनली आपके पार्टनर का एक मैसेज आया आपके पास सॉरी, और जब आप उससे क्वेश्चन करें कि ये सॉरी क्यों, आ, ये आप क्या बोल रहे हो या क्यों ये सॉरी क्यों भेजा है, कुछ भी, तो वो आपको कुछ एक्सप्लेन नहीं करेगा उस चीज़ को लेकर, ठीक है। ना ही आपसे ये कहेगा कि आप अपनी एनर्जी दे दें, ना ही वापस आने की डिमांड करेगा, ना ही आपसे कुछ बोलेगा, सिर्फ एक वर्ड भेज सकता है सॉरी। इसका, इस सॉरी का जो रीज़न होगा ना वो ये होगा कि जो उसकी लाइफ में चल रहा है ना उस चीज़ का आ, कहीं ना कहीं उसको ये है कि मेरा ये जो आ, मेरी लाइफ में जो कुछ भी हो रहा है ये कहीं ना कहीं कोई आ, गलती की वजह से हो रहा है। तो आपके पार्टनर जो हैं इनको बहुत गुस्सा आता है, तो इनको प्यार से सॉरी बोलना तो पॉसिबल नहीं है, ठीक है, या फिर एक्सप्लेन करके सॉरी बोलना तो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। और ये आपसे कुछ मांगना भी नहीं चाहते क्योंकि आपको बदले में कुछ दे नहीं सकते इस वक्त में, तो ये आपको जस्ट सॉरी लिख सकते हैं कि बस सॉरी, बाकी कुछ नहीं ये पर्सन बोलेंगे, ठीक है ना। तो ये एनर्जी यहाँ पर आ रही है। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि ट्रायंगल में खुद फंस गए जाकर, ठीक है। इस पर्सन को अपनी ज़िंदगी में एक ट्रायंगल नज़र आ रहा है। ट्रायंगल में इस पर्सन को दो सिचुएशन नज़र आती है, तीसरी सिचुएशन ये खुद है, और यहाँ पर ट्रायंगल इस पर्सन को फील होता है अपनी लाइफ के अंदर, क्योंकि जहाँ पर ये है वहाँ पर ये होना नहीं चाहते और जहाँ पर ये होना चाहते हैं वहाँ पर ये हो नहीं सकते। तो एक ट्रायंगल बन गया है कि दिल कहीं और है, बॉडी कहीं और है, यानी कि ऐसे समझे आप कि इस इंसान का जो है वो शरीर कहीं और है, आत्मा कहीं और है, ऐसा ये पर्सन फील कर रहे हैं, ठीक है।
अ, कुछ इस तरीके का मैसेज है ये कि कई बार आप बैठे हुए होते हो, कुछ सोच रहे होते हो और आपके आसपास कोई इंसान है, आपको कुछ बोलने की कोशिश कर रहा है, तो आप उसकी बात पर ध्यान नहीं देते या सुनते नहीं हो, क्योंकि आप सोच कुछ और ही रहे हो या आप किसी और दुनिया में हो, किसी और के बारे में सोच रहे हो। सडनली वो इंसान कहते हैं कहाँ खोया है, ठीक है। तो वो खोने वाली एनर्जी है इस पर्सन की कि मतलब बॉडी तो वही है जहाँ पर होनी चाहिए थी, लाइक अपने घर में, ठीक है, लेकिन ख्यालों से, ख्वाबों से, दिमाग से, बातों से, सोच से कहीं और ही ये पर्सन घूम रहे हैं। इनका दिमाग वहाँ नहीं है जहाँ इनकी बॉडी है। I hope आप समझ गए होंगे, मैसेज ले पाए होंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं कार्ड्स आपके लिए क्या बताते हैं, कार्ड्स की एनर्जी क्या है। हम्म, इस पर्सन के मन में है आपको लेकर लव, ठीक है। आज के दिन में ये पर्सन आपसे बोलेंगे सॉरी, मैंने आपको पहले ही बता दिया था, ये पर्सन सॉरी बोलेंगे और आपको कुछ भी एक्सप्रेस नहीं करेंगे, इतना ही बोलेंगे कि सॉरी, मतलब सॉरी को भी एक्सप्लेन नहीं करेंगे। अगर आप इस पर्सन से आगे सवाल करते हैं कि सॉरी क्यों, आज सॉरी किस लिए बोल रहे हो, सूरज कहाँ से निकला, ऐसा वैसा, आगे ये पर्सन आपको कुछ एक्सप्लेन नहीं करेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं इस पर्सन को ऐसा फील होता है कि जो भी इनकी लाइफ के अंदर हो रही हैं चीज़ें, वो उसका कारण इस पर्सन की एनर्जी रही है पास्ट की, वही है मेच्योरिटी इस पर्सन का रीज़न रहा है। देखो इमेच्योर इंसान होता है, लेकिन तब जा जब जागो तब सवेरा, ठीक है। ज़रूरी थोड़ी ना है कि आज इमेच्योर है तो ज़िंदगी भर ही इमेच्योर रहेंगे। दुनिया सबको, मतलब ज़िंदगी सबको सिखाती है, सबके लाइफ लेसन होते हैं, एक से एक इंसान मैच्योर हो जाते हैं, कुछ कुछ बचपन में ही मैच्योर हो जाते हैं, कुछ लोग कुछ लोग तीस बत्तीस पैंतीस साल की लाइफ तक भी इमेच्योर ही रहते हैं। तो डिपेंड करता है कि किसको कैसे लाइफ लेसन्स मिले हैं। कुछ लोग बचपन से ही बहुत समझदार हो जाते हैं और कुछ लोगों को चालीस पचास तक भी अकल नहीं आती, ठीक है, वो उस समय तक भी वैसे ही रहते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आपकी लाइफ में आपने कितनी दुख झेले हैं, आपने कैसे लेसन्स को लर्न किया है, आपके अंदर कितनी मैच्योरिटी आई है। आपके पर्सन पास्ट में मैच्योर रहे हैं लेकिन अभी मैच्योरिटी की लाइन पर हैं, ठीक है।
और आज के दिन में इस पर्सन की एनर्जी में आपसे बातचीत की एनर्जी दिखाई दे रही है, ठीक है। अब ये पता है आपको इनडायरेक्टली ऑफर भी कर सकते हैं। क्या ऑफर कर सकते हैं? लाइक आपको इस पर्सन से ऐसा फील होगा जैसे ये पर्सन आपको बहुत प्यार दिखाने की, जताने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा शब्दों का ये इस्तेमाल नहीं करेंगे, लेकिन होता है ना कई बार कि आपको बहुत डीप एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं होती। ऐसे समझें जैसे मान लीजिए कोई इंसान आया है और वो इंसान बहुत सारी चीज़ें बहुत सारी चीज़ें कि मैं तुम्हें इतना चाहता था, मैंने तुम्हारे लिए इतना किया, ऐसा वैसा, बहुत सारी बातें बोलने की जगह उस पर्सन ने सिर्फ एक लाइन बोल दी कि यार मैं तुम्हें भुला नहीं पा रहा, और उसने कुछ नहीं बोला, लाइक यार मैं तुम्हें भुला नहीं पा रही, ठीक है। उसने एक लाइन बोल दी और उसने पचास लाइनों की जगह एक लाइन को चुना। वो एक लाइन ना आपको ऐसे ट्रिगर करेगी, ट्रिगर करने मतलब वो ऐसे आपको आ, समझ में आएगी जैसे उसने बहुत कुछ बोल दिया हो, अपने बहुत सारे इमोशंस उसने एक बार में व्यक्त कर दिए हों। तो कुछ वैसी वाली एनर्जी मुझे यहाँ पर फील हो रही है कि जैसे बहुत सारा एक्सप्लेनेशन, बहुत सारी चीज़ें नहीं बोलना। जब बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा जब आप चीज़ों को कहीं ना कहीं इस तरीके से बोलने की कोशिश करते हो तो कहीं ना कहीं आप एक मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहे हो सामने वाले को, जहाँ जबकि आपको अगर अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना है तो आप डायरेक्ट बोल दो, डायरेक्ट बोल दो कि जो भी आप बोलना चाहते हो, डायरेक्ट दो लाइनों में भी आप बात ख़त्म कर सकते हो। बहुत ज़्यादा आपको you know बार बार आकर बहुत बहुत डीप एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो यहाँ पर ना वो एनर्जी निकल के आ रही है कि आपका पर्सन आपको कोई डीप एक्सप्लेनेशन या फिर मैंने ऐसा क्यों किया, मैं तो हमेशा से ऐसा ही चाहता था या चाहती थी, लेकिन तुम ही नहीं माने, तुम्हारी वजह से ऐसा हुआ वैसा हुआ, ये सब नहीं करेगा। जब कोई इंसान सुधर सुधर जाता है ना तो वो इस तरह की बातें नहीं करता है, ठीक है। वो आपसे डायरेक्ट बोलेगा कि गलती हुई थी, सॉरी, ठीक है, और नहीं भुला पाया या नहीं भुला पाई, नहीं हो पा रहा, ठीक है, अब जो होगा देख लेंगे बस, लेकिन नहीं हो पा रहा। मतलब वो तीन चार लाइनों में ना अपनी बात ख़त्म करेगा, वो आपको बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करने की कोशिश नहीं करेगा, ठीक है, और ना ही वो आपकी एनर्जी खाने की कोशिश करेगा, नहीं वो इस उद्देश्य से आएगा कि इसकी एनर्जी खा लूँ मैं, ठीक है, एक आध दो घंटे की, ना ना ही वो बहुत एक्स्ट्रा बातें करेगा आपसे, ठीक है। वो अपनी बात को बहुत सिंपल में, और वो चीज़ ना देखना आप, आपको वो चीज़ बहुत ज़्यादा प्योर भी लगेगी। आप अगर आपने अपने इंट्यूशंस पे थोड़ा सा भी काम किया है ना तो आप समझ जाओगे कि ये इंसान ने जो बात बोली ना बहुत प्योरिटी के साथ बोली, इसकी बात में एक वज़न था, ठीक है। सो तब ऐसे इंसान को आप समझ सकते हो कि हाँ अब ये जो इंसान है ना, ये जो बात कर रहा है ये सुधर के बात कर रहा है, ठीक है, इस इंसान के अंदर सुधार आया है। अदरवाइज तो मेरा तो सीधा कहना है कि जो इंसान आपकी कदर नहीं करता उसके साथ बाउंड्री सेट करो। आपने you know सबको पालने का और सबको uh, वो करने का ठेका नहीं लेके रखा है, ठीक है। ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, प्रकृति की रिस्पॉन्सिबिलिटी है जिसने बंदे बनाए हैं अपने, तो उसको सुधारने का काम, उसको हर चीज़ सिखाने का काम वो खुद करती है। आपका काम तो ये है कि आप अपने लेसन्स को लर्न करें, ठीक है। अगर आपको लगता है कोई इंसान आपके लिए बढ़िया है तो ठीक है, आप उसके साथ देखें। अगर आपको लगता है कि एक दो तीन बार भी कोई इंसान आपको नहीं समझ रहा है, बाउंड्री सेट करें। फिर नहीं है आपको ज़रूरत कि आप उसको बहुत समझाते घूमो, बताते घूमो, ठीक है, क्योंकि ये लोगों को फिक्स करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती कि हर टाइम आप लोगों को फिक्स कर रहे हो, आप लोगों को वो करने की कोशिश कर रहे हो।
क्योंकि एक दो बार तो आप करते हो, बाकी तीसरी बार वो लेसन जब लर्न करेगा तो अपने आप सीखेगा। तो यहाँ पर वो एनर्जी आ रही है। तो आज के दिन में ये कोई प्यार भरी बात भी आपसे बोल सकते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं बोलेंगे, एक आध बात बोलेंगे जो आपको छू सकती है, आपके दिल को छू सकती है, ठीक है। ये अपनी पास्ट की इमेच्योरिटी को भी आपको एक्सप्लेन नहीं करेंगे, आ, क्या हुआ था, कैसे हुआ था। देखो जब इंसान खामोश हो जाता है ना तो बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करने से बचता है, ठीक है। उसको ऐसा लगता है कि मैं क्यों अपने आप को साबित करने की कोशिश करूँ या प्रूफ करने की कोशिश करूँ, जो समझना है समझो, मैं क्या हूँ वो मुझे पता है, ईश्वर को पता है, बाकी मुझे तुम्हें प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं कि मैं क्या हूँ, ठीक है। जब उसका दिमाग बहुत ख़राब हो जाता है और जब तक उसका दिमाग सही ठिकाने पर नहीं होता तब तक ही वो बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करता है, खुद को आ, सही साबित करने की कोशिश करता है कि मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैंने ये ऐसे किया, मैंने वो वैसे किया। लेकिन उसके बाद उसको ऐसा लगता है कि वो एक बार अपनी बात को रखेगा, अगर तुमको समझता है तो ठीक, नहीं समझता है तो तुम्हारी प्रॉब्लम। तो वो एनर्जी मेरे को यहाँ पर स्ट्रांगली दिखाई दे रही है, राइट। हम्म, ओके। आपके जो पर्सन है इन्होंने ना अपनी चीज़ों को बहुत ज़्यादा अपने आप को कहाँ लगा दिया, अपनी एनर्जीज को लगा दिया इस पर्सन ने बहुत ज़्यादा काम में, बहुत ज़्यादा ये पर्सन का जो काम में मन लगने लगा है, ठीक है। काम में मन लगने का मतलब ये नहीं है कि अपनी खुशी से काम करते हैं, ये है कि एनर्जी डाइवर्ट करने के लिए फोकस करियर पे शिफ्ट कर दिया है इस पर्सन ने, कि अपने आप को बिजी रखने लगे, कोशिश करते हैं कि मैं हर टाइम बिजी रहूँ, ठीक है। स्टेबिलिटी पर इस पर्सन का मतलब उनका मैं ये जो चाहते हैं वो है इस पर्सन की लाइफ में स्टेबिलिटी, बट ये हो रखा है पर्सन हैंग्ड, ठीक है। सो ये वही एनर्जी है कि जो हम देते हैं वो लौट कर आ जाता है और हमें अपने लेसन्स को लर्न करना पड़ता है कि हम गलत हुए थे कहीं पे, ठीक है। सो अपनी कम्युनिकेशन पे, अपने बिहेवियर पे, अपनी चीज़ों पे आप अपना ध्यान पूरा रखें और अपने लेसन्स को अच्छे तरीके से लर्न कर लें, ताकि आपकी लाइफ में कोई कार्मिक्स इनवाइट ना हो आपको लेसन देने के लिए। क्योंकि आपकी जब स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो जाती है ना, उसके बाद भी आपकी लाइफ में लोग आते हैं तो आपकी लेसन्स के अकॉर्डिंग आते हैं, ठीक है। यूनिवर्स अगर आपकी लाइफ के अंदर कोई भेजेगा, मान लीजिए आपको किसी को मिरर कराने के लिए यूनिवर्स ने भेजा, तो इसके बेसिस पर आएगा कि आपने कुछ सीखा कि नहीं सीखा, ठीक है। अगर आपने नहीं सीखा होगा तो आपकी अवेकनिंग के बाद भी आपकी लाइफ के अंदर मिरर करने वाले लोग एंटर होते रहेंगे। लेकिन अगर आप सीख चुके होंगे और आप बहुत आगे निकल आए होंगे तो आपकी लाइफ के अंदर बहुत ही पावरफुल सोल्स आएंगी जो आपको अलाइन करती जाएंगी हर स्टेज पे, ठीक है। सो ये डिपेंड करता है कि आप कितने कितने जल्दी आप चीज़ों को सीखते हैं, राइट। लेट्स सी अल्फ़ाबेट्स आपके लिए क्या हैं।
Y J T E N. यहाँ पर अगेन मुझे टेन नंबर दिखाई दिया, आपको दिखा है? टेन नंबर बोल रही हूँ, टेन टी ई एन, यहाँ पर फिर से टेन दिखाई दिया है। इट मीन्स कुछ ना कुछ कंप्लीट होने की कगार पे है। यू एस जेड एक्स, आपके पर्सन यू एस से हो सकते हैं, आप यू एस से हो सकते हो। <laughs> ठीक है, ओके। हम्म, यहाँ पर ये लेटर्स निकल कर आ रहे हैं। ओके, आप डेफिनेटली इस रीडिंग को क्लेम करें, अपने पार्टनर की सद्बुद्धि को क्लेम करें, अपनी लर्निंग को क्लेम करें। वीडियो पसंद आए तो like this video, subscribe my channel. Thank you guys.